यह प्राचीन काल की बात है कि एक राजा किसी देश पर शासन करता था. उस राजा के शासन और दया के कारण उसकी प्रजा शान्ती और शान्ती से अपना जीवन व्यतीत कर रही थी. इस देश के लोगों के बारे में विशेश बात यह थी कि वो हमेशा था अपने स्वयम के मामलों में व्यस्त जिससे देश अच्छी तरह से विक्सित हो रहा था और लोग अच्छी तरह से संपन थे उनका राजा न केवल बहुत बुद्धिमान और बहादो था बलकि वो एक शान्ति प्रियशासक भी था और वो अपने पर्डोसियों के साथ रहता था राजा के पास एक छोटा राजकुमार भी था जो लगभग धाय वर्ष का था और कींती आसनों को फैलाया गया था ताकि वे आराम से चल सकें और धूल आदी से सुरक्षित रह सकें राजा के पडोस में एक और देश था उसका वर्तमान राजा कभी उस देश का मंत्री था लेकिन फिर उसने इस देश के राजा को शट्यंत्र करके कैट कर लिया और स्वयम सिंगासन पर कबजा करके राजा बन गया वो उसे मारना चाहता था लेकिन मजबूर था एक बात राजा के पास देश के खजाने की चाबियां थी उसने इन चाबियों को एक गुप्ट स्थान पर छिपा रखा था उसे उसे सौप दिया गया था लेकिन राजा समझ गया कि अगर उसने इस नमक निशिद मंतरी को चाबियां सौप दी वो उसे मार डालेगा इसलिए उसने चुप चाप हर यातना सहली मंतरी एक लालची आदमी था और वो धन संपत्ती का मोहताज था इस लालच के कारण उसने सेना की मदद से अपने आसपास के सभी छोटे राजियों पर आक्रमन किया और उनकी सारी संपत्ती पर कबजा कर लिया तार इन उपलब्धियों के कारण उसे गर्व था कि वो किसी भी देश पर आक्रमन कर सकता है और उस पर कबजा कर सकता है एक दिन उसके साथ यह हुआ कि उसका पडोसी देश बहुत सम्रिध था न केवल अपने खजाने में बहुत सम्रिध धान है लेकिन लोग भी हैं बहुत अमीर यह सोचकर उसके मूह में पानी आ गया और एक दिन उसने अचानक रात के अंधेरे में अपने पढ़ोसी देश पर आक्रमन कर दिया यह उसकी भरांती थी कि वो आसानी से पढ़ोसी देश पर अधिकार कर लेगा उसका राजा बहुत चतुर और विवेक पूर्ण था इस हमले के जवाब में उसकी सेना ने बहादूरी से इस चालाक राजा का मुकाबला किया और उसे न केवल हरा दिया बल्कि उसके देश के एक बड़े हिस्से पर कबजा कर लिया इस जीत की खुशी हर तरफ एक उत्सव की तरह थी राजा ने युधगरस प्रदेशों में अपने राजय पालों को नियुक्त किया और महल में लोटने की तयारी शुरू कर दी उसे अपने छोटे राजकुमार की बहुत यादा आई दिन खतम हो गए इस हर ने इस धूर्ट राजा को चौका दिया था पड़ोसी देश पर कबजा करने के बज़ाए उसने अपने देश का एक बड़ा हिस्सा खो दिया था वो अपनी अपमान जनक हर का बदला लेने के लिए उत्सुक था और फिर उसके दिमाग में एक बुरी योजना आई उसने देखा कि बड़ोसी देश के लोग जीत का जशन मनाने में व्यस्त थे उसने स्थिती का फायदा उठाया और अपने कुछ खास आदमियों को राजा के छोटे राजकुमार को महल से अभरन करने के लिए भीजा वो इस राजा से अपना क्षेत्र वापस ले लेगा और इसके साथ बहुत सारा धन दूसरी ओर जब राजा युद्ध के मैदान से अपने महल में वापस आया तो वहाँ एक कहाराम पिता था